तो स्वागत है आपका Gyapan Academy की इस बहुत ही मस्त सिविक्स की क्लास में। और यह सिविक्स का क्लास संपूर्ण ऑब्जेक्टिव, एक वीडियो में आपका बाबू ऑब्जेक्टिव कंप्लीट। आप बार बार बोल रहे थे ना कि सर जल्दी से जल्दी कंप्लीट करें एसएसटी ताकि दूसरा सब्जेक्ट भी और आप रिवीजन करा सकें, तो टेंशन मत लीजिए बाबू, आपका हिस्ट्री, जियोग्राफी, Economics और सिविक्स इसका मैराथन हम पूरा का पूरा अपलोड करके इसका मैराथन, फिर इसका objective, marathon objective, marathon objective, marathon, और आज इसका सिविक्स का ऑब्जेक्टिव, इसका मैराथन अपलोड हो चुका है, इसका ऑब्जेक्टिव का मैराथन आज अपलोड हो रहा है। ये बहुत ही मस्त है, ठीक है, और ये आपको याद भी हो जाएगा बहुत ही। देखिए राजनीतिक तो सबको लगभग आता है, राजनीतिक पार्टी क्या होता है ये सब, तो इसको हम लोग कंप्लीट करेंगे। प्लीज़ ज़्यादा सेशन को शेयर कीजिए। और हाँ, सब्जेक्टिव का कुछ ऐसा ट्रिक तैयार किए हैं कि आपको अब ना बड़ा वाला सब्जेक्टिव भी याद नहीं करना पड़ेगा, ठीक है, कुछ इस तरह से दिमाग लगाया गया है। तो फिर हम लोग आगे देखते हैं, उसके बाद से हम लोग देख सब्जेक्टिव पर थोड़ा देर बात करेंगे कि वो कैसे याद होगा सर, पूरा सब्जेक्टिव हमारे दिमाग में चुटकियों में कैसे बैठेगा, इसको देखेंगे। तो बिना देर किए हम लोग सेशन को शुरू करते हैं। चलिए, तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि भारत में राष्ट्रीय स्तर पर, ये पहले कलर बदलें, ये अजीब सा कलर दिख रहा है, अबे तेरी क्या ज़रूरत है, ये है, ये देखिए <clears throat> भारत में बात करें राष्ट्रीय स्तर पर पंचायती राज की स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ उनसठ, पूरा डेट है दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ, ठीक है। और यह किसने दिया था भाई, पंचायती राज के बारे में किसने बनाया था, तो बलवंत राय मेहता ने बोला था कि भाई पंचायत तीन स्तर का होना चाहिए, ठीक है, कितने स्तर का, तीन स्तर का, उन्नीस सौ उनसठ में, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पूरा का पूरा लिख भी दिए हैं कि बलवंत राय मेहता समिति त्रिस्तरीय है, ये याद रखिएगा। बलवंत राय मेहता बोले हैं ना कि पंचायत तीन स्तर का होना चाहिए, ठीक, पहला स्तर का होना चाहिए ग्राम पंचायत हो जाएगा, दूसरा ग्राम समिति और तीसरा हो जाएगा ये क्या बोलते हैं, आ, ग्राम परिषद, ये हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> चलिए तो अगला क्वेश्चन को हम लोग यहाँ देखते हैं। एक मिनट, हम थोड़ा सा ये डाउट में आ जाएगा। पहला हो जाएगा मान लो ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और तीसरा जिला परिषद होता है, ठीक है। तो ये तीनों आपको याद होना चाहिए, त्रिस्तरीय। अशोक मेहता ने दिया था सिर्फ दो स्तरीय, ठीक है। तो इसका भी ट्रिक है, बलवंत राय मेहता तीन गो से लिखा गया है तो त्रिस्तरीय, अशोक मेहता तो ये दो गो से लिखा गया है ना, तो ये द्विस्तरीय हो जाएगा, ये आप याद रखेंगे। चलिए अब एक और चीज़ और कुछ ना, सबसे पहले पंचायत राजस्थान में, याद रखिएगा, जब पंचायती राज व्यवस्था लागू किया गया तो उस वक्त सोचा गया कि भाई कहीं चेक किया जाए कि पंचायती राज व्यवस्था काम कर रहा है कि नहीं। तो सबसे पहले भारत में जाओगे ना ऐसे, ठीक है, तो राजस्थान यहाँ पड़ता है, तो राजस्थान के नागौर में ये ट्राई किया गया था, ठीक, सबसे पहले मुखिया वुखिया वाला इलेक्शन। लेकिन बात करें कि सबसे पहले शहर कहाँ शुरू किया गया भाई, कि शहर में भी चुनाव होना चाहिए, तो इधर शहर हो गया, यहाँ पे मद्रास, ठीक है, मद्रास वाला इलाका में, यानी मद्रास चेन्नई वाला इलाका में ये सब ये शुरू हुआ था नगर की व्यवस्था, नगरीय पंचायत। और ग्राम पंचायत की बात करें, पंचायती राज, तो ये राजस्थान में। अगला, संघवाद, संघ सरकार का उदाहरण है अमेरिका है। अमेरिका में सब, अमेरिका, भारत, बेल्जियम, ये सब जितना था, स्पेन, यहाँ पे सब में संघ सरकार है, ठीक है। यहाँ लिख भी दिए हैं स्पेन, पाकिस्तान वगैरह सब हो जाएगा, नेपाल में सब संघीय व्यवस्था है, क्योंकि ये सब राज्यों से मिल करके और तब देश बना है। भारत में राज्यों मिल करके बना है कि नहीं, ठीक है, लेकिन दोनों में बहुत अंतर है, अमेरिका और भारत में अंतर है, भले संघीय है। यहाँ देखिए, भारत में सर्वप्रथम नगर निगम की स्थापना कहाँ हुई थी? तो बताए थे ना, चेन्नई में हुई थी। नगर, नगर माने होता है शहर, ठीक है। आप पंचायत की बात कर देगा तो कहाँ चले जाइएगा, राजस्थान चले जाइएगा। अब बात करते हैं कि भारत में संविधान सभा का गठन 1946, ठीक है, पहली बार संविधान सोचा गया कि अच्छा कैसा रहेगा कि अगर हम लोग देश का संविधान बना देंगे तो सभी लोग उसी को फॉलो करेंगे, तो भाई 1946 में संविधान बनाया गया। अब देखिए अगला बात करते हैं हम, यहाँ देखिए अगर हम क्वेश्चन ये वाला बात करें तो पंचायत समिति, आपको बताए थे कि पंचायत तीन स्तर का होता है। पहला होता है ग्राम पंचायत, ठीक है, उसके बाद से पंचायत समिति, पंचायत समिति है, उसके बाद होता है जिला परिषद। तो यहाँ पे बोल रहा है कि पंचायत, देखो ग्राम पंचायत में तो मुखिया जी मेन होते हैं पंचायत में। अब पंचायत समिति में भाई, पंचायत समिति में कौन मेन होता है? पंचायत समिति ब्लॉक वाला इलाका को बोलते हैं, तो प्रखंड विकास पदाधिकारी इसमें मुख्य होते हैं, ठीक है, आप याद रखेंगे इतना। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन केंद्र शासित प्रदेश है जिस पर केंद्र का शासन होता है? छत्तीसगढ़ भी राज्य है, उत्तराखंड भी एक राज्य है, ये भी नहीं होगा, ठीक है। चंडीगढ़ को केंद्र शासित प्रदेश घोषित कर दिया गया है, ठीक है। अब आप भी बता सकते हैं कि चंडीगढ़ किसकी किसकी राजधानी है, ठीक है, किसी दो की राजधानी है, है कि नहीं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन संविधान सभा का गठन फिर रिपीट हो गया, 1946 में हुआ था, कैबिनेट मिशन बैठा था, मीटिंग लिया गया था। अब बात करते हैं इस क्वेश्चन का, सेवन नंबर क्वेश्चन, पंचायती राज व्यवस्था माने पंचायत की बात सर्वप्रथम भारत में किस राज्य में राज लागू हुआ? तो सर्वप्रथम भारत के राजस्थान में लागू हुआ था। कब लागू हुआ था? तो 2 अक्टूबर। गांधी जी चाहते थे कि ना पंचायत रहे, इसलिए इन्हीं के जन्मदिन पर ये लगा दिया, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को लागू हुआ था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ग्राम पंचायत का सचिव कौन होता है? तो ग्राम पंचायत का सचिव यहाँ पे पंचायत सचिव होता है, ठीक है। अब देखिए अगर बात करें ग्राम पंचायत का हेड कौन होता है, तो हेड होता है मुखिया। देखिएगा पंचायत में मुखिया, अब मुखिया तो अनपढ़ भी हो सकता है ना, इसके कागज पत्तर का देख रेख, ठीक है, कागजी कार्रवाई के लिए चाहे जो भी है, ठीक है, वो होता है आपका ग्राम सेवक।
समझ में आया? ये मालिक हो गया मुखिया। अब मुखिया जी जो भी कागज उगज रखेंगे तो ये तो भुलवा उलवा देंगे, पढ़े लिखे उतना अगर नहीं होंगे तो। तो इसकी देख रेख के लिए ग्राम सेवक एक बहाल होता है जो सरकार बहाल करती है। इसी में पंचायत में भी एक होते हैं सरपंच जी। तो सरपंच जी भी अगर क्या निकले, अनपढ़ निकले, तो इनके कागज पत्र की देख रेख कौन करेगा, पंचायत का सचिव करेगा। तो वही ग्राम पंचायत में सचिव कौन होता है, पंचायत सचिव होता है। ठीक है, दोनों आदमी के लिए नहीं सरकार कुछ बहाल करके रखी है कि दोनों बकलोल निकला तो यहाँ पे इनका संभालने के लिए अलग कुछ व्यवस्थाएं हैं। पटना में नगर निगम की स्थापना उन्नीस सौ बावन, उस समय पचहत्तर गो वार्ड था। कितना वार्ड था वहाँ पे, पचहत्तर वार्ड। तो नगर निगम पटना में पहली बार शहर भाई उन्नीस सौ बावन में ये सब बना, मुखिया का सॉरी वहाँ पे इलेक्शन होने लगा। भारतीय संविधान में अधिकारों की सूची है, ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं यहाँ पे कौन सा सूची है, ये एक दो इधर उधर गड़बड़ा गया है। ठीक है, एक मिनट रुक जाइए, ग्यारह नंबर है, ऑप्शन है दो, तीन, चार और पाँच। तो अधिकारों की सूची आपको देखा जाए तो ये ऑप्शन में कितने अधिकार माने जाते हैं, ये थोड़ा सा क्वेश्चन उटपटांग सा। भारतीय संविधान में अधिकारों की सूची, अच्छा हाँ, आपका अधिकार मूल अधिकार, मूल अधिकार दो है अधिकारों की सूची में, ऐसा थोड़ी है मूल अधिकार दो होना चाहिए। इसको कमेंट में आप बताइए, मूल अधिकार हमारा अधिकारों की सूची में ये तीन, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं, ये भी यही होना चाहिए। संविधान द्वारा मान्यता, संविधान द्वारा मान्य राष्ट्रीय भाषाओं की संख्या कितनी है, बाईस है, और यह आठवीं अनुसूची में है। कौन सी अनुसूची में है? पूरा का पूरा बारह अनुसूची में आठवीं अनुसूची में बाईस गो भाषा का जिक्र किया गया है। उसके बाद से ग्यारहवीं अनुसूची की बात करें, ठीक है, बारह गो में ग्यारहवीं अनुसूची, तो इसमें पंचायती राज का जिक्र किया गया है, और बारहवीं अनुसूची में नगर पंचायत का जिक्र किया है, माने नगर निगम वगैरह का सब जिक्र किया गया है। तो यहाँ लिख भी दिया आठवीं अनुसूची में जिक्र किसका है, बाईस भाषा का जिक्र है। इनमें से कौन केंद्र शासित प्रदेश है, तो यहाँ देखिए तो सब तो ये देखा जाए तो ये वाला दिल्ली, एक मिनट, कौन सा केंद्र शासित प्रदेश नहीं है क्वेश्चन है, तो नहीं है तो यहाँ पे मिजोरम, एक मिजोरम क्या है, एक राज्य है। अगला क्वेश्चन, भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, ठीक है, जिसका चुनाव चिन्ह कमल छाप है, आपको पता होना चाहिए कि बीजेपी का मुख्य प्रेरक सिद्धांत है संस्कृति राष्ट्रवाद, याद रखिएगा संस्कृति राष्ट्रवाद। और बीजेपी जब आया था ना शासन में, पहली बार जब बीजेपी पार्टी बनी थी 1980 के करीब बना था, कब बना था, 1980 में बना था। तो ये आया था तो पहले पता है किसको देख के जलता था, या के जम्मू कश्मीर को देख के जलता था। किसको, जम्मू कश्मीर को। कहता था कि जम्मू कश्मीर में पहले विशेष राज्य का दर्जा को हटाया जाए, ठीक है, तो ये विशेष राज्य का दर्जा भी हटवाया, तो यहाँ लिख भी दिए हैं आपको।
कि उन्नीस सौ अस्सी में भारतीय जनसंघ के स्थान पर, पहले नाम इसका भारतीय जनसंघ था, उसके स्थान पर भारतीय जनता पार्टी का गठन हुआ। इसका मुख्य लक्ष्य था कि भारत में जो पुराना पुराना संस्कृति है, पुराना पुराना लोगों का ख्यालात संस्कृति है, उसको आधुनिक भारत का उससे निर्माण किया जाए। बाद में इन्होंने क्या किया कि उन्नीस सौ अंठानवे में, देखिए उन्नीस सौ अस्सी में बना, उन्नीस सौ अंठानवे में भाई सोचा कि भाई पार्टी को जिताना पड़ेगा, तो इन्होंने राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन बनाया, एनडीए के साथ गठबंधन बना करके, और फिर ये उन्नीस सौ अंठानवे में चुनाव जीते और 2004 तक रहे। ठीक है, याद रखेंगे आप। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक ग्राम कचहरी का अंग नहीं है? तो ग्राम कचहरी में मुखिया नहीं आते हैं, ये वाला आंसर हो जाएगा। ठीक है, ग्राम पंचायत की नहीं, कचहरी की बात करें, उसमें न्याय मित्र होते हैं, सरपंच होते हैं और न्याय सचिव होते हैं। ये बस तीन ही आदमी का काम है। मुखिया जी का पंचायत में विकास का काम है, कचहरी में सिर्फ झगड़ा वगड़ा फरियाता है। जिस तरह कोर्ट होता है ना, कोर्ट कचहरी, तो वही कचहरी, कचहरी का काम है। संघीय व्यवस्था में सरकार होती है, तो संघीय व्यवस्था में सरकार द्विदलीय होती है, या बहुदलीय भी कह सकते हैं हम लोग इसे। तो यहाँ बहुदलीय ही मारिएगा, ठीक है, दो दल नहीं कह सकते, संघीय व्यवस्था में बहुदलीय होती है। अगला क्वेश्चन, बिहार में स्थानीय निकायों के चुनाव में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था 50% दिया गया है बाबू। पंचायत में 50% महिला को 2006 के अनुसार पंचायत में 50% आरक्षण महिलाओं को दिया गया है। अगला क्वेश्चन है कि भारत लोकसभा में निर्वाचन हेतु कुल कितने सीटें हैं? पाँच सौ तिरालीस। लेकिन सुनिए, आपके N C S C R T में 542 दिया है, ठीक है, लेकिन मेरे हिसाब से और भाई गूगल के हिसाब से भी पाँच सौ तिरालीस है, ये वाला हो जाएगा। बिहार में कितनी आबादी पर पंचायत समिति के एक सदस्य को चुने जाने लगा है? तो पता होना चाहिए कि पंचायत समिति का चुनाव 5000 आबादी वाले इलाका में होता है, तो 4000 और ये हो जाएगा आपका 5000, 5000 वाले इलाका में होता है। ये थोड़ा सा इतना ना बड़ा क्वेश्चन हो गया है। यहाँ देखिए, भारतीय संसद के किस संविधान संशोधन उन्नीस सौ बावन में पारित नगरीय स्वशासन पारित हुआ था? बावन में, यानी गठन और तिरपन में लागू हो गया था, तो बावन, उन्नीस सौ बावन, बानवे लिखा है जी। नगरीय स्वशासन व्यवस्था की मान्यता दी गई है, तो नगर चौहत्तरवां संविधान संशोधन और पंचायत तिहत्तरवां संविधान संशोधन। अगला क्वेश्चन देखिए 21 नंबर, भारत में संघ एवं राज्यों के बीच अधिकारों का विभाजन की सूची ये तीन इलाका में होता है। संघ सूची में राज्य, सॉरी केंद्र राज्य नियम बनाता है और राज्य सूची में आपका राज्य बनाता है। समवर्ती सूची में दोनों मिल के नियम बनाता है, केंद्र और राज्य दोनों मिल के नियम बनाता है, ठीक है।
भारतीय राज्य प्रणाली, सॉरी पंचायती राज्य प्रणाली का विविध शुरुआत बलवंत राय मेहता ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के किस जिला में किया? तो राजस्थान के नागौर जिला में ये हुई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन हो जाएगा संघ राज्य की विशेषताएं नहीं है। तो संघ राज्य में लिखित संविधान होता है, ये भी सही है। संघ राज्य में शक्तियों का भी बंटवारा होता है, भारत में होता नहीं है, भारत एक संघ राज्य है तो ठीक है। इकहरी शासन व्यवस्था नहीं होता, एक ही आदमी शासन थोड़े करता है, अलग अलग लोग अलग अलग इलाका में शासन करते हैं। अब बात करते हैं कि बहुत दिन बाद यहाँ पे कांग्रेस यानी कि इंदिरा गांधी की सरकार टूटती है। 1977 में जनता पार्टी की सरकार का गठन किसके नेतृत्व में हुआ? मोरारजी देसाई। देखो शुरू से ही आपको पता होना चाहिए कांग्रेस राज कर रहा था, लेकिन पहली बार कांग्रेस को हरा करके एक जनता पार्टी, सभी जनता ने मिलके, सभी पार्टियों ने मिलके एक जनता पार्टी की सरकार 1977 में बनाई, जिसके प्रधानमंत्री उस वक्त हुए थे मोरारजी देसाई। अगला क्वेश्चन है कि भारत, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चुनाव चिन्ह पंजा छाप है, हाथ का पंजा। साइकिल छाप है समाजवादी पार्टी, अखिलेश यादव वाला, मुलायम सिंह यादव वही हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आगे पूरा आपको लिख दिए साइकिल छाप, और भी कमल छाप है, ये भी आपको पता होना चाहिए। हंसुआ थोड़ा हो गया कम्युनिस्ट का, ठीक है, अभी माले वाला का है। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग, बहुत ही फास्ट कराते हैं। समवर्ती सूची में रखा गया है, समवर्ती सूची में केंद्र और राज्य दोनों को रखा गया है। आपको बताए थे ना सूची तीन प्रकार का, राज्य केंद्र सूची, राज्य सूची, ठीक है, और हो जाएगा समवर्ती सूची। तो समवर्ती सूची में क्या हो जाएगा, दोनों राज्य करेगा, दोनों नियम बनाएगा। निम्नलिखित में सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? मान लो कि सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट में जो मेन जज होता है मुख्य न्यायाधीश, उस शपथ ग्रहण करता है, तो भाई कौन कराता है, कौन नियुक्ति करता है? तो राष्ट्रपति जी कहते हैं कि आइए हमारे यहाँ, ठीक है। बहुजन समाज पार्टी, वसपा, वसपा इसको बोलते हैं, बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक, तो यहाँ देखिए क्या हो जाएगा, काशीराम, काशीराम याद रखिएगा, बहुजन काशीराम, ठीक है। यहाँ पे वसपा का गठन उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था श्री काशीराम द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संघ में किस राज्य को विशेष दर्जा दिया गया है? तो भाई तम, जम्मू कश्मीर को क्या दिया गया है, विशेष राज्य का दर्जा दिया गया है जम्मू कश्मीर को, इसलिए इसके बीजेपी इसके खिलाफ हमेशा रहती है। भारत में योजना आयोग ही तो प-, मतलब ये आता ही है बाबू, इसको रट लीजिए। योजना आयोग, नीति आयोग कब बदल गया है, इसी का नाम नीति आयोग रख दिया गया। उसके बाद से राष्ट्रीय विकास परिषद ये पूछते रहता है। तो योजना आयोग का गठन 15 मार्च 1950 को हुआ था और ठीक 50 के एक साल बाद इक्यावन में, यानी कि 50 में योजना बन गया, प्लानिंग बन गई, इंग्लिश में प्लानिंग कमीशन बोलते हैं, प्लानिंग बन गया कि हर 5 साल पर इलेक्शन होना चाहिए विकास पर, तो इक्यावन से पंचवर्षीय योजना शुरू हो गया था।
न्याय मित्र निम्नलिखित में से किस संस्था के सेवक है? ग्राम कचहरी के सेवक है, आप ऊपर पढ़े होंगे, अभी बताएं। और हाँ, मैराथन का वीडियो अगर आप नहीं देखे हैं, अगर किसी का तैयारी थोड़ा भी नहीं हुआ है ना, तो जा करके उसे प्यार से समझा देना कि सुनो, अपना एक प्यारा सा एकेडमी है ज्ञापन, उसको बना लो अपन एकेडमी, ठीक है। और उसके बाद से जाके उसका मैराथन सिर्फ देख लो, सिर्फ मैराथन कहानी, हम ये गारंटी दे रहे हैं कि बाबू फर्स्ट डिवीजन जरूर आ जाएगा, और नहीं पढ़े हो फिर भी सिर्फ जाके सब वीडियो का मैराथन देख लीजिए, सब वीडियो, सब लेसन का, सब बुक का मैराथन पड़ा है बाबू। भारतीय शासन, शासन प्रणाली क्या है? तो भारतीय शासन संघात्मक शासन प्रणाली, संघ है, राज्यों का संघ है, ठीक है, संघीय में आ जाएगा, ये सब देश बहुत सारे आते हैं। निम्नलिखित में से पंचायत, या निम्नलिखित में कौन पंचायती राज का त्रिस्तरीय संरचना का भाग नहीं है? तो त्रिस्तरीय में ये नहीं आता है। राज्य परिषद कहाँ आता है? ग्राम पंचायत, पंचायत समिति या जिला परिषद आते हैं, ठीक है। तो ये तीन नंबर का आंसर आपका सही, चार नंबर हो जाएगा। पहली बार भारत में केंद्र में गैर कांग्रेसी सरकार, माने कि शुरू से कांग्रेस वाले थे इंदिरा गांधी, उन्नीस सौ सतहत्तर में आ गया कौन? आपका जनता पार्टी, इसी को कहते हैं गैर कांग्रेसी, माने कांग्रेस को छोड़ के उन्नीस सौ सतहत्तर में गैर कांग्रेसी पार्टी जो है जनता पार्टी की सरकार आ गई। अगला क्वेश्चन की बात करें तो नगर निगम के निर्वाचित प्रधान कौन होते हैं? तो महापौर होते हैं। नगर निगम में कौन होते हैं? महापौर, इसको मेयर भी कहते हैं। रट लीजिए, ये वाला पूछा है, बहुत आराम से आपको बता रहे हैं, बिना बताए रट लीजिए किसी से। नगर निगम, महापौर या मेयर, ठीक है, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे कि बिहार में पंचायती राज संस्थाएं होती है। अरे यहाँ पे त्रिस्तरीय होती है बाबू, ठीक है, त्रिस्तरीय होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, थोड़ा सा यहाँ पे बता भी दे कि यहाँ बलवंत राय मेहता समिति द्वारा त्रिस्तरीय और अशोक मेहता समिति द्वारा द्विस्तरीय दिया गया था। पहली बार पंचायत राजस्थान के नगर में। भारतीय संविधान का तिहत्तरवां संविधान संशोधन निम्नलिखित में से निम्नलिखित में किस विकल्प से संबंधित है? तिहत्तरवां पंचायत, अब पहले पंचायत होता है, बाद में ना शहर बनता है, तो चौहत्तरवां शहर। तो आपसे पंचायत पूछा है तो ये हो जाएगा ग्राम पंचायती राज, ठीक है। यहाँ तिहत्तरवां में हो जाएगा कौन? पंचायत। और सूची में बात करें कौना सूची में, तो ग्यारह नंबर सूची, और चौहत्तरवां में शहर आ गया है और सूची में बारह, तो देखिए तो लाइन से है ना, ग्यारह बारह तिहत्तर चौहत्तर, ठीक है। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में स्थानीय स्वशासन की सबसे धरातलीय संस्था कौन है? तो स्थानीय स्वशासन में हो जाएगा आपका ग्राम पंचायत, ठीक है। ये स्टार्टिंग में सबसे नीचे यही ना है जी। ग्रामीण क्षेत्रों में, शहरी क्षेत्रों में अगर बात करें ग्रामीण क्षेत्रों से, माने गांव से, पहले गांव था और गांव को पंचायत बोलते हैं, क्या बोलते हैं? पंचायती राज। और ये गांव धीरे धीरे डेवलप होकर किसमें बदल गया? शहर में। तो शहर को क्या बोला गया, जब स्टार्टिंग में क्या बोला गया, तो यहाँ पे बोला गया नगर पंचायत। पहले पंचायत था, थोड़ा सा नगरीयकरण हुआ तो नगर पंचायत हो गया, तो यहाँ ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन संपूर्ण है तो थोड़ा इंतजार कीजिए, थोड़ा इंतजार का फिर मजा लीजिए। यहाँ देखिए, बिहार पंचायत बिहार पंचायत राज अधिनियम 2006 के अनुसार यहाँ बात करें तो पंचायत की स्थापना के लिए न्यूनतम जनसंख्या 7000 होना चाहिए। अगर मान लीजिए कि कोई पंचायत का चुनाव कर रहा है, मान लीजिए जनसंख्या खूब ज़्यादा बढ़ गया तो मान लीजिए चौदह हज़ार हो गया, तो बोला गया, जानते हो क्या बोला जाएगा, एक काम करो, एक पंचायत का रूल है कि पंचायत अगर एक बनाना हो तो सिर्फ सात हज़ार जनसंख्या रहेगा तो एक पंचायत बनता है, ठीक है। तो चौदह हज़ार तो में दो गो बना दो। पंचायत समिति का प्रधान कौन होता है? प्रमुख जी होते हैं, ठीक है। कौन होते हैं? प्रमुख जी। अब बात करते हैं यहाँ थोड़ा दूसरा टॉपिक में इसी लेसन में कि वर्ष 1975 में भारतीय राजनीति में किस लिए, वर्ष 1975 भारतीय राजनीति में किस लिए जाना जाता है? क्योंकि उस समय आपातकालीन लगा था, ठीक है। इंदिरा गांधी से जब शासन नहीं चला ना तो बोल दी सीधे लॉकडाउन, माने बंद करो, हमसे नहीं चल रहा है, तो उन्होंने आपातकालीन लगा दिया था। और 1974 में बिहार में छात्र आंदोलन हुआ था जिसके नेता जयप्रकाश नारायण थे। इसी के ना एक तरह से देखा जाए तो पार्टी में ही नीतीश कुमार, लालू चाचा, नीतीश चाचा, ये जितना लोग भी हैं, ठीक है, ये इसी के पार्टी में थे, स्टूडेंट थे उस वक्त, ये जब छात्र आंदोलन होता और आज क्या हो रहा है, आज पूरा बिहार संभाल रहे हैं। देखिए देश के अंदर आपातकालीन लगा था, नीचे इसका आंसर आपको मिल जाएगा सब कुछ। देखिए भारतीय लोकतंत्र में सत्ता के विरुद्ध जन आक्रोश किस दशक में हुआ? तो 1970 के दशक में हुआ था, ठीक है। यहाँ आंसर भी लिख दिए हैं, 1970 के दशक में जन आक्रोश शुरू हुआ, ठीक है। कब? 70 के दशक का मतलब यहाँ पे देखिए 1971 से उल्टी गिनती शुरू थी। 71 में इंदिरा गांधी की सरकार आई और इन्होंने कहा कि गरीबी हटाओ, पता नहीं चला इतना ना गरीबी आ गया, गरीबी हटा नहीं गरीबों को हटाओ वाला नारा हो गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3, बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व जयप्रकाश नारायण ने किया था, जेपी नारायण, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से 1977 में आम चुनाव में किस पार्टी का बहुमत हुआ? जनता पार्टी की सरकार बनी थी, ये आपको पता होना चाहिए। अगला है कि एक मिनट, चिपको आंदोलन निम्नलिखित में से किसे संबंधित नहीं है? तो ये देखिए आर्थिक शोषण से तो है ही, अंगूर के पेड़ को काटने से नहीं होगा, अंगूर होता है, ये गलत हो जाएगा, तो यही संबंधित नहीं है, ठीक है। चिपको कांग्रेसी पार्टी के विरुद्ध वाला भी नहीं हो सकता, लेकिन ये हो जाएगा। दलित पैंथर्स, आपको पता होना चाहिए कि पहले तो ये एक चीज़ जान लो कि एक आंदोलन था, एक पार्टी जो बनाया गया था ये महाराष्ट्र में बनाया गया था। कहाँ बनाया गया था? महाराष्ट्र में। इसमें दलित लोगों को शुरू से ही जब लोग दबा रहे, दलित मतलब जो नीचे कास्ट के होते हैं, ठीक है, उनको शुरू से ही दबाया जा रहा था, तो वहाँ के युवाओं ने एक पार्टी बनाई, एक सेना का गठन किया था, ठीक है। तो दलित सेना यही हो जाएगा आपका आंसर, बी नंबर, महाराष्ट्र का इलाका में होता है। निम्नलिखित में से कौन भारतीय किसान यूनियन के प्रमुख नेता थे? तो टिक गए थे ना, किसान देखना हार नहीं मानता है, एकदम खेत में टिके रहता है, तो महेंद्र सिंह टिकैत, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन को देखिए, ताड़ी विद्रोह, बाप रे बाप, ताड़ी विद्रोह आंध्र प्रदेश वाला है जी। इसमें महिला इतना ना मार मारी थी अपने हस्बैंड जी लोग को, जो जो शराब पी रहे थे खूब मार मारी थी, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश में मार के अंधा बना दी थी। अगला यहाँ पे देखे तो यहाँ पे नर्मदा घाटी परियोजना किस राज्य से संबंधित है? तो यहाँ देखिए, यहाँ नर्मदा नदी पर नदर यहाँ पे एक बांध बनाया गया है, सरदार सरोवर बांध। तो ये लगभग तीन राज्य, कौन कौन? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात, ये तीन राज्य से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन राज्य आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं हम लोग, सूचना का अधिकार अधिनियम की शुरुआत राजस्थान से, पंचायत भी राजस्थान से, और सूचना का, अब बताइए, अब कहिएगा सर सूचना का अधिकार अधिनियम क्या होता है? तो मुखिया जी के पास मान लीजिए सरकार ने पैसा भेजा कि ये काम कराना है, ठीक है, और वो कितना काम कराए कितना काम नहीं कराए अगर ये आपको पता नहीं चलता है तो उन पर आप जाके केस कर सकते हैं सूचना के अधिकार अधिनियम से। तो उनको पूरा का पूरा जीरोक्स ला करके देना पड़ेगा और उसमें लिखा रहे कि कितना पैसा कहाँ लगा। तो देखिए पंचायत की बात है तो पंचायत भी राजस्थान में हुआ था, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005, ठीक है, ये पंचायत में ही हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूचना का अधिकार अधिनियम का कानून किससे संबंधित है? 2005 वाला है। संबंधित कानून कब बना? तो 2005 में बना। चलिए अगला देखते हैं यहाँ पे कि नेपाल में सप्तदलीय, सप्तदलीय या सप्तदलीय, ठीक है, गठबंधन का मुख्य उद्देश्य क्या था? राजा को देश छोड़ने पर मजबूर करना, अरे नहीं, भारत और नेपाल के बीच संबंध नहीं, सर्वदलीय सरकार की स्थापना करना, ये आपका आंसर हो जाना चाहिए। लेकिन यहाँ तो ग दिया है, रुक जाओ, लोकतंत्र, सॉरी, हाँ ठीक है, माने कोनो भी राजा को हटाओगे लोकतंत्र स्थापित करने के लिए ना, दिक्कत ये था कि हम ऑप्शन नहीं पढ़े, मेन मेन ये पढ़ लिए, आइए इसको ही छोड़ दिए। हे भगवान क्या होगा। इधर देखो 2006 में ये हुआ था, ये आपको पता होना चाहिए। हाँ बोलीविया में हो गया मार, पता है झगड़ा क्यों हो गया? वहाँ पे हो गया जनसंघर्ष, क्योंकि वहाँ की सरकार ने पानी पर ही टैक्स बढ़ा दिया, पर महीना एक हज़ार रुपया पानी देना है, एक हज़ार रुपया देना पड़ेगा। तो ये बोलीविया पानी से संबंधित है, पानी की कीमतों में वृद्धि, एक हज़ार रुपया देना पड़ता था। श्रीलंका कब आज़ाद हुआ? तो श्रीलंका हुआ था 1948 में आज़ाद। कब हुआ था? उन्नीस, भारत सैंतालीस, श्रीलंका 1948। राजनीतिक दल का आशय है, तो राजनीतिक दल में क्या होता है? व्यक्तियों का समूह होता है ना, व्यक्ति मिलके बनाते हैं, पार्टी को चुनते हैं। 16 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से कौन प्रमुख उद्देश्य प्रायः राजनीतिक दलों का होता है? राजनीतिक दलों का क्या उद्देश्य होता है? सत्ता प्राप्त करना होता है कि नहीं होता है? हाँ होता है, सत्ता प्राप्त करना भाई राजनीतिक वाला चाहता ही है। सरकारी पदा का प्राप्त करना, ये वाला चुनाव लड़ना, या इनमें से कोई नहीं। तो भाई सत्ता को प्राप्त करना हो जाएगा, कौन है बोला है, चुनाव लड़ना नहीं होता है, उनका उद्देश्य सरकारी पदों का प्राप्त होना, ये नहीं होता है होगा। ठीक है, इसमें आंसर दिया है सत्ता को प्राप्त करना, चलिए यही टिक कर लीजिए। लेकिन हमको जहाँ तक लग रहा है चुनाव लड़ना इनका मुख्य उद्देश्य, ये पदों को प्राप्त करना, ये सरकारी पद को थोड़े इलेक्शन में कोनो नेता चाहेगा हम सरकारी नौकरी करें, सरकारी नौकरी देता है, चलो ठीक है, यही सत्ता को प्राप्त करना। सत्ता माने चुनाव में जीते रहना, हमेशा जीत के रहना। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि राजनीतिक दलों की नींव सर्वप्रथम किस देश में, तो ब्रिटेन में सबसे पहले इलेक्शन की शुरुआत हुई थी। अठारह नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से लोकतंत्र का प्राण, राजनीतिक दल को लोकतंत्र का प्राण कहा जाता है। ये पांच नंबर में भी क्वेश्चन पूछता है कि राजनीतिक दल को लोकतंत्र का प्राण क्यों कहा जाता है। अगला उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्य राजनीतिक दल का नहीं है। चुनाव लड़ना राजनीतिक दल का है, सरकार की आलोचना करना, बोले थे ना, ये भी हो जाता है आलोचना करना, प्राकृतिक आपदा में राहत और अवसरों की बहाली करना, अवसरों की बहाली करना, ठीक है, ये वाला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में कौन विचार लोकतंत्र के राजनीतिक दलों से मेल नहीं खाता है। तो राजनीतिक दल लोगों की भावनाओं को जोड़ता है, ये तो बात सही है कि लोगों की भावनाओं में विचारों को जोड़ता है सरकार के सामने। राजनीतिक, देखिए राजनीतिक दल क्या करता है, हमारी बातों को सरकार तक पहुंचाता है। बीच में एक विधायक विधायक जी होते हैं ना, हम विधायक जी से कहेंगे, विधायक जी जाके मंत्री जी से कहेंगे, तो ये बीचवनिया का काम ये लोग करते हैं, ये तो सही है। राजनीतिक दल में देश की एकता और अखंडता स्थापित करने का साधन है। देश के विकास के लिए सरकारी नीतियों में राजनीतिक दल बाधा है। अरे नहीं, बाधा नहीं है, हमारी बाधा थोड़े है, ये तो हमारी बातों को पहुंचाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि किस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है? पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश, उसके बाद से और कौन है, ब्रिटेन। तो ब्रिटेन में बहुदलीय नहीं है, एक दलीय व्यवस्था है। ठीक है, गठबंधन की सरकार की बात कर ले थोड़ा सा। गठबंधन की सरकार बनाने की संभावना किस प्रकार के दलीय व्यवस्था के पास होता है? गठबंधन की सरकार, पूरा क्वेश्चन पढ़ने दो। गठबंधन की सरकार बनाने की संभावना किस प्रकार के दलीय व्यवस्था में रहती है? एक दलीय में गठबंधन बन नहीं सकता, द्वितीय दल में बहुदलीय हो जाएगा। बहुत सारा पार्टी रहेगा तब ना गठबंधन बनाओगे। अभी देखो ना, गठबंधन होते रहता है, टूटते रहता है। ठीक है, यहाँ किसी भी देश की राजनीतिक अस्तित्व के लिए निम्नलिखित में से क्या नहीं चाहिए, क्या नहीं, आगे क्वेश्चन ही खत्म हो गया, क्या नहीं आवश्यक है होगा। राजनीतिक पार्टी में क्या नहीं आवश्यक है? तो सभी दलों द्वारा सरकार का रचनात्मक सहयोग देना, किसी ढंग से सरकार को अपदस्थ कर देना, निर्णय प्रक्रिया में सरकार द्वारा सबकी सहमति और सरकार द्वारा विरोधी दलों में नज़र बंद करना। तो इसका आंसर दिया है आपका अधपस्थ वाला, यानी कि ये वाला। निम्नलिखित में निम्न सॉरी किसी भी ढंग से सरकार को मतलब खराब कर देना, बंद कर देना, ये राजनीतिक पार्टी का अस्तित्व। निम्नलिखित देश में, एक मिनट, निम्न किसी देश, किसी भी देश में राजनीतिक अस्तित्व के लिए क्या नहीं होना चाहिए भाई, क्या नहीं आवश्यक है? तो भाई ये आवश्यक नहीं है कि बार बार पार्टी को भंग कर दे। जैसे नीतीश चाचा क्या करे, बार बार पार्टी को भंग कर देना है। इससे क्या हो रहा है, बिहार में राजनीतिक सिर्फ हो रहा है, विकास कहाँ हो रहा है? विकास की मम्मी तेल लेने गई है ना। यहाँ देखो, निम्नलिखित में से कौन चुनौती राजनीतिक दलों में नहीं है? देखते हैं कि कौन सा चुनौती राजनीतिक दलों में नहीं है। राजनीतिक दलों के भीतर समय पर सॉरी सांगठनिक चुनाव नहीं होता है, ये तो होता है जी, हमेशा चुनाव होता है समय पर। राजनीतिक दलों में युवाओं और महिलाओं को उचित प्रतिनिधित्व नहीं मिलना, अरे सब मिलता है, दोनों को मिलता है, ये भी हो जाएगा, ठीक है, ये भी अस्तित्व, ये पूरा सही है। दल बदल कानून, ये अनुसूची दस में आता है। वैसे दल बदल कानून माने ये पार्टी में भी रहो दूसरा पार्टी में मिल जाओ। निम्नलिखित में से किस कानून किस पर लागू होता है? तो ये होता है दल बदल, आपके विधायक विधायक बदल जाते हैं, सांसद लोग, संसद नहीं सांसद, सांसद लोग ज़्यादा होते हैं तो मुख्य प्रधानमंत्री का चुनाव करते हैं, अब विधायक जिसका ज़्यादा होता है वो मुख्यमंत्री का चुनाव करता है। ये बात आपको पता होना चाहिए। चलिए अगला बात करें कि राजनीतिक दलों की मान्यता और उसका चिन्ह किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? तो राजनीतिक दलों का जो मान्यता होता है राष्ट्रपति सचिवालय, प्रधानमंत्री के सचिवालय और निर्वाचन आयोग, ये वाला हो जाए, ठीक है, यही निर्वाचन आयोग। निर्वाचन माने इलेक्शन के बारे में, निर्वाचन का मतलब होता है इलेक्शन, तो इलेक्शन कमीशन वगैरह होता है। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में कौन राष्ट्रीय दल नहीं है? लोक जनशक्ति पार्टी का नामो निशान नहीं है, ठीक है। हाँ, जेडीयू, नीतीश चाचा इसी में गए हैं जी, जेडीयू जनता दल यूनाइटेड पार्टी का गठन हुआ तो बाबू 1999 में, इसको किए थे शरद यादव। किसने किया था? शरद यादव। लेकिन बेचारे को नीतीश चाचा उनको भी हटा के आज भी सत्ता में कायम है जेडीयू के नेता, ठीक है, ये याद रखना 1999 में शरद यादव। और देखिए राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी, देखिए भारतीय कांग्रेस पार्टी है जो 1885 में, लेकिन इसी से टूटा एक और पार्टी, तो भारतीय का जगह राष्ट्रीय हो गया, जो कि ये हो गया आपका राष्ट्रीय पार्टी, जिसके नेता कौन है? शरद यादव, 1999 में ये थे, ठीक है, तो याद ये रखना है। चलिए बोलीविया के, बोलीविया में जनसंघर्ष का मुख्य कारण पानी की कीमतों में वृद्धि, ये तो आप जानते ही हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन तत्व लोकतंत्र की स्थापना में बाधक है? अशिक्षा। अगर आप पढ़े लिखे नहीं है तो लोकतंत्र के लिए थोड़ा सा दिक्कत वाली बात है, आप गलत सलत नेता चुन लेंगे। निम्न में से सरकार, सॉरी, लोकतंत्र में सरकारें किसके प्रति उत्तरदायी होती है? जनता के प्रति हमेशा उत्तरदायी होती है सरकार।
इंदिरा गांधी की सरकार केंद्र में कब स्थापित हुई? 1971 में सरकार बनी, 1977 में फिर सरकार इनका गिर गई और जनता पार्टी की सरकार बन गई। गरीबी हटाओ नारा बेचारी दी थी, ठीक है, पता चला गरीबों को हटाओ वाला नारा दे दी। नसबंदी इन्होंने ही कराना शुरू किया था, ठीक है, अपना लड़का लड़की नहीं कराए। देखो इधर, भारत में कौन सी शासन व्यवस्था को सबसे अच्छा माना जाता है? लोकतंत्र बहुत अच्छा है क्योंकि लोगों द्वारा यहाँ नेता चुना जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बिहार सर, अरे अरे अरे, किस सरकार में चुनाव नियम, किस सरकार में चुनाव नियमित रूप से होता है? लोकतंत्र में हमेशा टाइम से चुनाव हो जाता है, विकास हो ना हो चुनाव जरूर हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन कारक लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था के अनुरूपी हैं? तो लोकतांत्रिक उत्तरदायी शासन व्यवस्था, लोगों का शासन, ये तो सब लग रहा है। डी ऑप्शन इसका सही नहीं, डी ही होगा, ठीक है, ये डी आंसर आपका सही है। अगला क्वेश्चन है 36 नंबर, चलिए, निम्नलिखित कथनों में लोकतंत्र के मूल्यांकन का लिहाज से कौन सा कारक लोकतंत्र के अनुरूप नहीं है? तो यहाँ ये हो जाएगा बहुसंख्यकों की तानाशाही, यहाँ पे किसी का तानाशाही नहीं चलता है, ठीक है। सरकार बोली है कि यहाँ संविधान है, संविधान में सब कोई आता है, संविधान के नियम को जो तोड़ेगा, भले जिसकी भी संख्या ज़्यादा हो, बहुसंख्यक माने जिसकी संख्या ज़्यादा हो, मान लो कि भारत में अगर हिंदू की संख्या ज़्यादा है तो ज़बरदस्ती कुछ नहीं कर सकते, अगर करेंगे तो वो भी जाएंगे जेल में, ठीक है। यहाँ देखिए, लोकतंत्र में चुनाव में भाग लेने और अपने प्रतिनिधि चुनने का अधिकार किसे है? निर्वाचन आयोग को अपना प्रतिनिधि थोड़े चुनना है, जनता अपना प्रतिनिधि चुनती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 38 नंबर क्वेश्चन, अब खत्म हो गया। इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने इंदिरा गांधी की सरकार होगा, सलवार लिखा गया, सॉरी, सरकार को वैध घोषित कब कर दिया? 12 जून 1975 को इलाहाबाद में बोला गया कि हाँ, इंदिरा गांधी की सरकार बहुत घटिया है, हमारे यहाँ कांग्रेस की पार्टी नहीं रहेगी, याद रखिएगा 1975। अगला देखिए, दिल्ली के किस मैदान में जयप्रकाश नारायण ने आंदोलन किया? तो रामलीला मैदान दिल्ली में है, यहाँ पे आंदोलन हुआ था। 25 जून 1975 को ये, ये हुआ था, ये भी बता दे रहे हैं, दिल्ली के रामलीला मैदान में। यहाँ पे 25 जून 1975 जयप्रकाश आंदोलन, नारायण आंदोलन दिल्ली के रामलीला मैदान में हुआ था, ये पूरा लिख दिए हैं। कांग्रेस की स्थापना 1885 में हुई थी, ठीक है। अब बात करते हैं थोड़ा सा यहाँ सब्जेक्टिव है तो इसको आप देख लेंगे, इसको याद कर लेंगे, ये इंपॉर्टेंट है कि सूचना का अधिकार अधिनियम का मुख्य उद्देश्य क्या है। तो भाई हमारे यहाँ जो भी सरकार द्वारा काम दिया जाता है उसकी हम लोग छाया प्रति निकाल सकते हैं, यानी कि उसका जीरोक्स मान सकते हैं किसी भी अधिकारी से उसका पेमेंट का। राजनीतिक दल क्या है, तो ये भी आपका डेफिनेशन यहाँ पे लिखा गया है, आप इसको भी देख सकते हैं। और क्वेश्चन ये ज़्यादा बार पूछा है कि किस आधार पर कह सकते हैं कि राजनीतिक दल जनता एवं सरकारों के बीच कड़ी का काम करती है। मान लीजिए कि ये हो गई सरकार, ये हो गई जनता, अब बीचवा में होता है नेता लोग होते हैं, राजनीति करते हैं, ठीक। तो कड़ी का काम ये बीच में करता नहीं है। हमारी, हम क्या करते हैं, हम इनको सबसे पहले ये जनता है, ये क्या है, जनता। जनता अपनी बातों को किसके पास पहुंचाती है, जो बिचवनिया होते हैं उनके पास, ठीक, जो नेता होते हैं, और यानी राजनीतिक दल, ये राजनीतिक दल, और राजनीतिक दल पहुंचाता है सरकार के पास बातों को। तो कड़ी का काम किया कि नहीं। फिर सरकार फंड देती है, पैसा देती है इनको, और ये देते हैं जनता को, तो ये बीच में कड़ी का काम करती है। यही डेफिनेशन यहाँ पे पूरा का पूरा लिखा गया है। दल बदल कानून क्या है, तो दल बदल जानते ही हो कि किसी भी पार्टी में दो गो पार्टी है तो इसमें का कुछ विधायक वगैरह सांसद वगैरह दूसरे पार्टी में चले जाते हैं, दल को बदल देते हैं, इसी को दल बदल कानून कहते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये थोड़ा सा टॉपिक आपको समझ में आया होगा। तो लाइक अगर नहीं किया ना, बहुत मेहनत लगता है और तैयार करने में बाबू बहुत समय लगता है, तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और जितना हो सके शेयर कीजिए, ठीक है। और याद रखिए, अब एक बहुत ही मैराथन वीडियो हिंदी ग्रामर का आ रहा है, जिसमें आपको ना एक भी टॉपिक हिंदी ग्रामर का छूटेगा नहीं। मान लीजिए कि हिंदी कितना नंबर का, सौ नंबर का होता है। कितना नंबर का होता है, सौ नंबर। सौ नंबर में पैंतालीस से पचास नंबर का व्याकरण होता है, आधा नंबर का लगभग होता है। तो ये आपका व्याकरण उसी वीडियो से कंप्लीट हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में ऐसे ही मैराथन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।